Hello everyone, welcome to my YouTube channel Renu beauty tips. आज मैं अपनी वीडियो में आपके लिए लेके आई हूँ karva chauth स्पेशल मेकअप, जो कि मैंने किया है फेयर एंड लवली बीबी से। तो स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो। मैंने अपने फेस को अच्छे से कर लिया है क्लीन और यहाँ मैं यूज़ करूँगी मार्स का प्राइमर। थोड़ी सी क्वांटिटी में अपने फेस पर इस तरीके से लगाऊँगी और इसे डैप टैप करते हुए हल्के हाथ से सेट करूँगी। प्राइमर आपके ओपन पोर्स को कवर करता है। या मैं यूज़ करूँगी हिमालय का लिप बाम इस तरीके से। तो अब चलते हैं आईज़ के, आईज़ की तरफ। फेयर एंड लवली बीबी को थोड़ी सी क्वांटिटी में लेके डॉट डॉट करते हुए अपने आईज़ के डार्क एरिया पर लगाएंगे और इसे फिंगर से फैलाते हुए अच्छे से सेट करेंगे। अगर आपकी आईज़ का एरिया डार्क है तो थोड़ी सी क्वांटिटी और ले सकते हैं। कुछ इस तरीके से यहाँ मैं यूज़ करूँगी ब्लू हेवन का फेस पाउडर इस आईज़ को सेट करने के लिए। यहाँ मैंने यूज़ किया है light brown colour eye shadow का बेस बनाने के लिए। इसे अच्छे से ब्लेंड करते हुए लगाऊंगी। जैसा कि मेरी ड्रेस का कलर एक्वा ग्रीन कलर है साड़ी का, इसे अच्छे से करूँगी ब्लेंड। तो मैं एक्वा एक्वा ग्रीन कलर की आई शेडो का यूज़ करूँगी। आई शेडो को पीछे की ओर से आगे की तरफ लाते हुए लगाएंगे और इसे इसे अच्छे से ब्लेंड करते हुए फैलाएंगे। ज़्यादा डार्क मेकअप नहीं करूँगी मैं। जैसा कि मेरी ड्रेस में एक्वा ग्रीन कलर की ड्रेस है, वाइट कलर का वर्क है, तो मैं वाइट शिमर का यूज़ करूँगी। इस तरीके से यहाँ मैं ये लगाऊंगी लैक्मे का लाइनर। आई लैशेस लगाने से पहले लाइनर अप्लाई करते हैं। ये हो गया कंप्लीट। तो यहाँ मैं यूज़ करूँगी मिस रोज़ की हाइलाइटर किट से हाइलाइटिंग एरिया को करूँगी कवर आईब्रोज़ के। तो ये है कलर बार का शिमर। सेंटर में लगाऊंगी मैं इसे, ज़्यादा डार्क नहीं करूँगी, लाइट ही रखूँगी मेकअप को। इस तरीके से सेंटर में लगाऊंगी फैलाते हुए कुछ इस तरीके से। तो यह मैं यूज़ करूँगी रेड चेरी की आई लैशेस। अगर आपको आई लैशेस बड़ी लगती हैं तो थोड़ा सा आगे से कट कर लें और इसे अच्छे से इस तरीके से सेट करूँगी। यहाँ मैं एक बार फिर से लाइनर का यूज़ करूँगी। आई लैशेस लगाने के बाद लाइनर को ज़्यादा लंबा नहीं निकालूंगी बाहर की तरफ, क्योंकि आई लैशेस लगने के बाद आइज़ वैसे भी बड़ी लगती हैं। तो ये है मेरे पास स्विस ब्यूटी का मस्कारा आई लैशेस को सेट करने के लिए।
ये हो गया मेरा आईज मेकअप लुक कंप्लीट। तो ये है स्विस ब्यूटी का आईब्रो डिफाइनर। इससे मैं लूँगी ब्राउन शेड और आईब्रो को अच्छे से शेप देते हुए करूँगी डिफाइन। आप ब्लैक कलर का भी यूज़ कर सकते हैं। दोनों आईब्रोज़ को अच्छे से शेप दूँगी और इसी तरीके से सेट करूँगी। सेटिंग ब्रश से अब इसे करूँगी सेट कुछ इस तरीके से। तो ये है मेरे पास कलर क्वीन का जेल एंड मैट लाइनर। इसका मैं जेल लाइनर यूज़ करूँगी। आइज़ का मेकअप मैंने ज़्यादा हैवी नहीं किया है तो मैं लाइनर का यूज़ करूँगी। आप मैट लाइनर का आईब्रो डिफाइन करने के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, बहुत अच्छे से होता है। इस तरीके से ये हो गया मेरा आइज़ मेकअप लुक कंप्लीट। तो चलते हैं फेस के बेस की तरफ। थोड़ी सी क्वांटिटी में मैंने फेयर एंड लवली बीबी ली है और इसे इस तरीके से डॉट डॉट करते हुए अपने फेस पर, पूरे फेस पर अप्लाई करूँगी। जैसा कि आप जानते हैं मैंने कोई फाउंडेशन बेस कंसीलर का यूज़ नहीं किया है। फेयर एंड लवली बीबी से ही मैं मेकअप करके दिखाऊँगी। अगर अच्छे तरीके से किया जाए तो कम बजट के प्रोडक्ट से भी आप बहुत अच्छा मेकअप कर सकते हैं। और इस तरीके से बहुत हल्के हाथ से इसे फैलाते हुए पूरे फेस को करूँगी कंप्लीट। और नेक एरिया को भी, नेक एरिया को भी आप मॉइस्चराइज़र का भी यूज़ कर सकते हैं। इस तरीके से आप देख सकते हैं मेरे फेस का बेस। मैं एक बार फिर से फेयर एंड लवली बीबी लूँगी और अपने हाईलाइटिंग एरिया को उभारने के लिए थोड़ी सी क्वांटिटी में लगाऊँगी ताकि मेरी हाईलाइटिंग एरिया उभर कर आए इस तरीके से। और इससे ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से करूँगी सेट। ध्यान रहे ब्यूटी ब्लेंडर हल्का सा गीला होना चाहिए और इसे डैप डैप करते हुए ही सेट करूँगी। इस तरीके से फेयर एंड लवली बीबी का भी यूज़ करने से आपके मेकअप का बेस बहुत अच्छा बनता है। बस करने का तरीका थोड़ा सा सही होना चाहिए। इस तरीके से अच्छे से डैप डैप करते हुए फैलाऊंगी। आईब्रोज़ को एक बार फिर से सेट करूंगी। आप देख सकते हो मेरे फेस का बेस। तो मैंने अपनी आई शेडो किट से ब्राउन शेड ली है नोज़ की कॉन्टूरिंग करने के लिए, नोज़ को शार्प बनाने के लिए कॉन्टूरिंग करूँगी मैं। ज़्यादा डार्क नहीं करूँगी, लाइट ही रखूँगी। चिन एरिया की, चिक एरिया की कॉन्टूरिंग करूँगी, लाइट ही रखूँगी। आप अपने अकॉर्डिंग कर सकती हैं, आपको डार्क करनी है, लाइट करनी है। इस तरीके से अच्छे से ब्लेंड करते हुए तो मैं एक बार फिर से फेस पाउडर से करूँगी अपने हाईलाइटिंग एरिया को सेट कुछ इस तरीके से।
तो यहाँ है मेरे पास हिलेरी हुडा का ब्लशर। ब्लशर भी लाइट रखूँगी। इस तरीके से मिस रोज़ की हाइलाइटर किट से अपने हाईलाइटिंग एरिया को हाईलाइट करूँगी। आप देख सकते हो मैंने फेयर एंड लवली बीबी से भी कितना अच्छा बेस बनाया है। तो यहाँ मैं यूज़ करूँगी स्विस ब्यूटी की लिपस्टिक का। बहुत प्यारी लिपस्टिक है ये। वाटर प्रूफ है, लॉन्ग लास्टिंग है, काफ़ी टाइम तक स्टे करती है। आप लिप लाइनर का भी यूज़ कर सकते हैं, देख सकते हो। ये हो गया मेरा मेकअप लुक कंप्लीट इस तरीके से। अगर आपको मेरा मेकअप लुक अच्छा लगा हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करें। नेक्स्ट वीडियो के लिए साइड में जो बेल आइकन है उसे ज़रूर दबाएं। Thank.